दो सौ से अधिक लड़के सर हमारे सुसाइड कर चुके हैं।
और उन्नीस सौ साठ रुपया में क्या बाईस सौ किलोमीटर दूर जाके क्या हम गुजारा कर लेंगे?
तीन तीन प्रतिशत मार्क्स प्राप्त किया हुआ है और फिर भी इनको नहीं लिया गया, चयनित नहीं किया गया। आप बताइए, इनकी आयु देखिए, इनकी स्थिति देखिए, ये क्या कर सकते हैं?
जैसे दर्जी का काम करती मेरी वाइफ, उससे हमारा घर का गुजारा होता है।
ओके, जैसे फिजिकल हैंडीकैप का एक कोटा होता है, तो ये कोटा किसके लिए जाता है? जैसे उनका फिल नहीं होता तो क्या करते हैं वो कोटा?
चार से ज्वाइन नहीं हुए। मैं 2009 का rail apprentice Lucknow northern railway से हूँ, मेरे ज्वाइनिंग नहीं हुआ, बट 2016 में सेंट्रल रेलवे लास्ट ज्वाइनिंग हुआ है।
2016 के बाद से किसी को समायोजित नहीं किया गया।
बिल्कुल समायोजित नहीं किया गया।
सो 2016 से खाली घूम रहे हैं लोग।
जी।
अच्छा, अप्रेंटिसेस अभी भी हो रही हैं?
अप्रेंटिसेस पहले जो है अप्रेंटिस हुआ करती थी तो अप्रेंटिस का बैच निकलता था, साठ या सत्तर अप्रेंटिसेस की वैकेंसी जो है निकाली जाती थी, उन लोगों को ट्रेनिंग कराई जाती थी। अभी स्किल इंडिया अभियान के नाम पर हजारों अप्रेंटिसेस एक एक जोन में निकाली जाती है और वो लेबर की तरह काम करता है और काम करने के बाद उसको बेरोजगार कर दिया जाता है।
लगभग अप्रेंटिस कितने दिन की होती है?
अप्रेंटिस जो है नॉन टेक्निकल होती है वो तीन साल की होती है और जो आईटीआई करके करता है उसको एक साल की करनी होती है।
तो आपने तीन साल करी थी।
जी, मैंने तीन साल की है।
तीन साल की उम्र में आप कितने लगभग कित, क्या उम्र रही होगी उस वक्त?
बाईस साल की उम्र हमारी थी उस समय।
अब उसके बाद तो अब आप कुछ बाईस साल तो वो उम्र, बाईस से पच्चीस साल हो गए, पच्चीस साल तो वो उम्र हो जाती है कि बाकी सरकारी नौकरियों में भी आवेदन आ, नहीं कर सकते हैं, कम संभावनाएं हो जाती हैं।
बाईस साल की एक ऐसी उम्र होती है जब युवा अपना भविष्य ढूंढता है और भविष्य ढूंढने में ज़्यादा जो सक्षम लोग नहीं होते हैं उन लोगों को एक माध्यम था कि रेलवे में अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं, भारी काम होता है और भारी काम करने के बाद में एक समायोजन की आस रहती थी और समायोजन लोगों का हुआ भी है। आज देश में कम से कम छियासी हज़ार रेल अप्रेंटिस समायोजित होकर रोजगार भी पाया है। परंतु हम सभी साथियों ने ट्रेनिंग की और ट्रेनिंग करने के बाद में जो हम लोगों के सामने एक समस्या आई कि रेल का काम रेल के अंदर ही होता है, ओपन मार्केट में रेल का काम होता भी नहीं है।
जो काम आपने सीखा वो उसकी ज़रूरत बाहर नहीं है, वो सिर्फ आप रेलवे में कर सकते
जी जी, बाहर कर सकते हैं। और जो एज थी भविष्य बनाने की, उसमें हम लोगों ने रेल का हैवी काम सीखा और पढ़ाई छोड़कर रेल का तीन साल तक सेवा की है और सेवा करने के बाद भी आज हम लोग रेल से दर दर भटक रहे हैं, कहीं रोजगार नहीं मिल रहा है।
हैं। जो अप्रेंटिस कर चुके हैं वो भी दर दर भटक रहे हैं और जो तैयारी कर रहे हैं वो भी लाठी खा रहे हैं। आपने देखा होगा वीडियो वायरल हो रहे हैं, प्रदर्शन करने आए थे। आपका नाम बताइए,
मेरा नाम Chandan Paswan, all India apprentice association के राष्ट्रीय अध्यक्ष। हम हम बिहार से आए हैं।
कहाँ से आप आए हैं? बिहार की क्रांतिकारी धरती से आए हैं, वहाँ बहुत अल्टा पल्टी चल रही है।
अभी चल रहा है अल्टा पल्टी के साथ साथ सरकार के साथ जो बीजेपी की सरकार है, हम लोगों को राजनीतिक कोई उद्देश्य उस पर कटाक्ष नहीं करते हैं। हम एक छात्र उज्जवल भविष्य के कारण अंधकार में जाने के कारण से कटाक्ष करना पड़ता है। देखिए, सबसे बड़ी बात क्या है, अगर आप डॉक्टर हैं तो अगर आपको लेने का अधिकार है डॉक्टर का, डॉक्टर में जब आप मान लीजिए आप ट्रेनिंग किए, एएनएम का किए, डॉक्टर का किए, जब भर्ती प्रक्रिया आएगी तो आप सिलेबस डॉक्टर के लाइन से जब पास कीजिएगा तब वो पास करेगा, तब आप उनको जॉब दीजिएगा। सरकार ने 22 एक्ट को 22 एक्ट सेक्शन में एक कानून बना दिया, जो प्रशिक्षण करेगा, जो प्रशिक्षण करेगा वह स्वयं का कानून बनाएगा, रोजगार देने का नीति बनाएगा।
इन्होंने रोजगार देने के जगह पर ऐसी ऐसी नीति बना देती है कि जिससे लड़कों को लगे कि हम तो भर्ती प्रक्रिया दिए, आप नहीं आ पाए। आप एक बात समझिए, आपने एक मेडिकल की पढ़ाई किया, मेडिकल का पढ़ाई करने के बाद कहा कि मेडिकल पर आ गया, बीस हज़ार की बहाली आ गई, बीस हज़ार के बहाली आया, आपने मेडिकल से सवाल पूछा ही नहीं।
हम्म हम्म हम्म
सवाल क्या पूछ दिए, ऐसे ऐसे सवाल पूछ दिए जिसका कि चैप्टर में हम लोगों ने उनको पढ़ा ही नहीं, पढ़ा नहीं, उनका लेने का नीति ही नहीं था।
पढ़ाई नहीं तो आउट ऑफ सिलेबस चीजें आ गई।
वो हम लोगों को कहा कि आरएससी में आपको 20 परसेंट का रिजर्वेशन दे दिए हैं और रिजर्वेशन में जो है one by third two third कर करके आपको ले लिया जाएगा। हम लोगों ने बोला कि चलो लेने की बात है, हमें बीस हज़ार सीट दिया, अठारह हज़ार लड़का हम लोगों का हो जाएगा, कोई बात नहीं। लेकिन जब इनकी षड्यंत्र, जब ये लोगों का नहीं हुआ तब इनका षड्यंत्र सामने में आया कि वह सीट हमें एक छलावा के रूप में दिया गया था, ये छलावा ही है। तो हम लोगों ने इनका विरोध प्रदर्शन की चालू किया। एक तो सिलेबस से प्रश्न नहीं पूछा गया, दूसरी बात जब मेरा सीट 20 परसेंट में आप बीस हज़ार सीट दिए थे, वह बीस हज़ार सीट पर संपूर्ण अधिकार मेधा सूची जो तैयार होना चाहिए, सिर्फ रेल अप्रेंटिसों से होना चाहिए, न कि अनदर छात्र को दे देना चाहिए था।
और रिजर्वेशन तो आपको ही मिला ना बीस परसेंट का।
हाँ, रिजर्वेशन मिला था, उसमें भी चला हुआ। आपने रिजर्वेशन फिर देने का कब काम किए? 2014 में किए, 2019 में किए, उन्नीस के भर्ती प्रक्रिया में किए। उन्नीस को कोई नहीं जा, उन्नीस से पहले जो छात्र था, जैसे साउथ के लोग थे, इनका एज खत्म हो गया, इनका एज खत्म हो गया, इन्होंने अप्रेंटिस कर रखा था, इनको पता नहीं था कि ऐसा मौका मिलने वाला है। आप भर्ती प्रक्रिया में छूट तो दे दिए, लेकिन जो लोग फॉर्म नहीं भर पाया उनका एज भी खत्म हो गया। क्या उनका दोषी क्या सिर्फ छात्र है या केंद्र सरकार का नीति भी है? अगर केंद्र सरकार का यह नीति गलत बना तो इनको तुरंत पुनः विचार कर करके उन छात्रों को भी मौका मिलना चाहिए जिनका एज खत्म हो गया।
और आरआरसी में आखिरी बार वैकेंसी आप बता रहे हो 2019 में आई थी, पाँच साल पहले,
उन्नीस में आई थी, पाँच पाँच साल पहले आई थी। अब जिस जिस छात्र छात्र का तो उम्र सीमा है, जिनका सोचिए कि पाँच जो उन्नीस में फॉर्म नहीं भर पाया होगा उसका अगर पैंतीस साल हो रहा होगा तो आज का डेट में तो ख़त्म, उनको मौका ही नहीं मिला।
तो यानी वो उसको मौका ही नहीं मिलेगा।
इन लोगों को मौका नहीं मिला। इन लोगों को साउथ वाले लोगों को देख सकते हैं, इन लोगों को मौका ही नहीं, इनका भी और सबसे ज़्यादा अगर किन्हीं छात्रों के साथ में उत्पीड़न किया गया था तो यू आर छात्रों के साथ में किया गया। एक तो ट्रेनिंग के समय में उनका वक्त चला जाता है, उनके पास में जो रेलवे भर्ती प्रक्रिया में जो भर्ती प्रक्रिया का जो टाइम होता है मात्र से बत्तीस साल का उम्र रहता है, उनमें भी उनका उम्र ख़त्म हो जाता है। ट्रेनिंग पीरियड के बाद आप भर्ती प्रक्रिया पाँच साल बाद देते हैं, उम्र ख़त्म हो जाता है। ये षड्यंत्र हाँ
तो समय सीमा भी एक चीज़ है। तो आपको लग रहा है कि सरकार की मंशा आप लोगों को परमानेंट करने की नहीं है।
लेने की नहीं है, नहीं है। और सिर्फ
तो पा, पासवान जी आजकल क्या काम करते हैं आप?
हम लोग अपना जो घरेलू का काम होता है, जो अपना घर से चलाने का जो एक सोचिए, अब काम आप हमको कपड़ा दुकान देगा नहीं। अगर कोई मैं कोई फैक्ट्री में भी जा रहे हैं, वो पूछता है कि आप कहाँ तक पढ़े हैं, तो हम बोलते हैं टेक्निकल है। अरे यार टेक्निकल का काम है तो कंपनी में ढूंढो। अब बिहार में, हाँ, अब बिहार में कोई ऐसा कंपनी है नहीं जिसमें कि हम लोग काम कर सकते हैं।
तो लेबरी कर, लेबरी में ज़रूरत नहीं है।
समस्या एक नहीं अनेकों है।
तो मतलब टेक्निकल मतलब आपका जो स्किल है वो इंजीनियर वाला है और काम मिलेगा नहीं आप।
नहीं, इंजीनियर के साथ साथ कि रेलवे का काम में आप बताइए, प्राइवेट जो है इंजन कारोबार कहाँ कर रही है?
कहाँ इंजन बनाएंगे?
हमने इंजन का नट कसने का काम किया, इंजन को खोलने का काम किया, मालगाड़ी आईसीएफ में जाकर के ट्रेन बोगी को बनाने का काम किया।
ठीक है,
उस कंपनी में जो काम रखा जा रहा है ट्रेनिंग के हिसाब से उनको पेमेंट नहीं किया जाता है।
ठीक है, ठीक, ठीक है। आपका नाम क्या है?
हाँ, मेरा नाम प्रवीण है, सदर्न जोन से, चेन्नई से आए हैं, तमिलनाडु से, Tamil Nadu.
प्रवीण, आप कहाँ से आए हैं? चेन्नई से। You, you are from Tamil Nadu.
यहाँ
So you people are here to protest, यहाँ प्रोटेस्ट करने आए हैं आप लोग। Do you think that आपके जो ग्रीवियंसेस हैं सरकार वो सुनाए, सुनेगी या अब तक उन्होंने सुना है?
अभी तक तो सुना नहीं है। और मैं बताता हूँ आपको, सदर्न जोन में जो प्रॉब्लम जो हो रहा है, जैसे कि 1998 बैच से लेकर अभी तक सदर्न जोन में किसी अप्रेंटिस को बच्चे लोग को लिया नहीं है। GM Power एक लागू किया जाएगा कि 2016 में जीएम के पास एक पावर था कि वो खुद डायरेक्टली रिक्रूट कर सकते हैं, जो भी अप्रेंटिस जो फिनिश कर कर आ रहे हैं, कोर्स कंप्लीट कर कर आ रहे हैं, उनको डायरेक्टली ले सकते हैं, ऐसा ऑर्डर दिया गया था 2016 तक। लेकिन सदर्न जोन में क्या किया है, 98 से लेकर 2016 तक किसी को भी रिक्रूट नहीं किया उन्होंने।
हम्म। अच्छा,
तो ये हमने कई बार हमने जैसे कि मिनिस्टर से भी पूछे, जीएम से जाकर पूछे, लेकिन उनकी तरफ से कोई प्रॉपर रिप्लाई नहीं मिला हमें, कोई प्रॉपर सपोर्ट नहीं मिला हमें।
अच्छा, कोई रिप्लाई नहीं मिला।
और जो ये अभी एक जो एग्ज़ाम अभी एक नया स्कीम निकला था, जैसे अभी पॉलिसी रेलवे पॉलिसी निकला है 2016 के बाद, ये है 20% कोटा का। 20% कोटा भी दिया गया है, लेकिन वो 20% कोटा भी टोटल कम्प्लीटली फुल फुल नहीं किया है। ये total course complete act apprentice को देना चाहिए।
हम्म,
इसमें भी उन्होंने क्या किया है, जैसे, ट्वेंटी, जैसे उसमें सब 1/3% भी जैसे कि आउटसोर्स को दे रहे हैं पूरा, हाँ बाहर को दे रहे हैं,
हम्म, बाहर से दे दिया 20%, यानी जो 20% में आप लोगों को रिजर्वेशन दिया आरआरसी के वैकेंसीज में, उस 20% में भी आप लोगों के अलावा बाहर से रख लिया, हायरिंग कर लिया।
बाहर से रखा जा रहा है। जैसे अभी एक्स सर्विसमैन कोटा होता है, ओके, जैसे, फिजिकल हैंडीकैप का एक कोटा होता है, तो ये कोटा किसके लिए जाता है?
हम्म,
जैसे उनका फिल नहीं होता तो क्या करते हैं वो कोटा को रिक्रूट करते हैं ना, तो वो टोटल कोटा, कोटा उन्हीं को दिया जाता है।
रिक्रूट हो जाता,
तो सीसीए को भी सेम कोटा के हिसाब से देना चाहिए।
देना चाहिए, ठीक है,
यस, अप्रेंटिस को ही मिलना चाहिए, अप्रेंटिस को मिलना चाहिए।
अप्रेंटिस को ही मिलना चाहिए। ठीक सरदार जी, आप कहाँ से आए हो?
सर हम पंजाब से आए हैं। सर ये जो प्रॉब्लम है जो हमारी, सर हम सीधी सीधी जो एलिगेशन लगाना चाहते हैं सर, ये भाजपा सरकार से है। सर ये जो कांग्रेस की सरकार पहले रही है 2014 से पहले हमारी GM Power के थ्रू भर्ती होती रही है सीधी। सर उसके बाद ऐसा है कि इन्होंने ना हमारी पाँच साल जब सत्ता में मोदी गवर्नमेंट आई है तो इसको आने के बाद इन्होंने मतलब हमारी भर्ती को एक से पाँच साल के लिए रोक दिया। और 2019 में इन्होंने एक, अ, ट्वेंटी परसेंट कोटा, दो हज़ार सोलह सत्रह में हमको एक ट्वेंटी परसेंट कोटा दे दिया। जैसे हमारे को पहले GM Power डायरेक्ट भर्ती होती थी हर एक, जैसे हमने आरसीएफ से, आरसीएफ से किया, मतलब, मतलब अप्रेंटिसशिप की है, तो वहाँ से हमको GM Power मिलती थी, वहाँ से हमको रिक्रूट कर लिया जाता था। तो हर एक स्टेट में ऐसा ही था, मतलब हर एक जोन में। तो सर उसके बाद ऐसा हुआ कि लड़के जो हमारे जो कुछ ऐसे मतलब सीधी सी बात है सर, कुछ मेंटली डिस्टर्ब भी हो गए हैं। पाँच साल से लेके तकरीबन हमारे दस बारह साल हो गए सर।
सर ये हम सीधा सीधा एलिगेशन भाजपा सरकार पे लगाते हैं। हम तो सर यही चाहते हैं जो हमारे युवा साथी जो इस ऑडियो को सुन रहे हैं, जो छात्र है, बेरोजगार है, सर हम यही चाहते हैं कि इस सरकार को सत्ता से फेंक फेंक दिया जाए, उखाड़ फेंक दिया जाए। तो अब तक ही हमको कोई इस गवर्नमेंट से अभी तक भी कोई भी मतलब है नहीं, विश्वास नहीं है कि हमारी भर्ती को करेगा ये।
अच्छा, अब आप क्या करते हो सरदार जी? अब अप्रेंटिस में तो हुआ नहीं, तो आजकल क्या करते हो?
सर मैं 2012-13 में हमारे पास पास आउट हुआ हूँ, तो 11 तक हमारी भर्ती GM Power हो रही है। सो उसके बाद हमारी बहुत ही गरीबी में जीवन है व्यतीत हो रहा है। काम हम आपको क्या कर सकते हैं सर, जो भी मिलता हम करते हैं, सीधी सी बात है। तो हम कोई अच्छे घरों से तो है नहीं है सर, ये गरीब आदमी है, सब सब गरीब परिवारों से हैं, कोई अच्छा कोई अच्छे परिवारों से नहीं है सर। ये मध्यम परिवार से ही है सर ये।
सब मतलब काम इंजीनियर का और जो है
नहीं नहीं बता दे, एक मकसद बताता हूँ। अभी जैसे अप्रेंटिस का जो काम कर रहे हैं हम लोग, अप्रेंटिस करते हैं, एक ट्रेन में जाते हैं, कोच में जाते हैं, वायरिंग सब करते हैं। ये वायरिंग सब कहाँ मिलेगा हमें? और कहीं कंपनी में मिलेगा? वो सर्टिफिकेट रखकर हम कहीं पर जॉब भी नहीं कर सकते बाहर जाकर। एक फॉर एग्जांपल हम मैं बेल कंपनी में गया था, बेल कंपनी में मैंने अपना सर्टिफिकेट दिखाया कि मैंने आई से अप्रेंटिस किया, Interview के लिए गया था मैं, तो उन्होंने क्या बोला, आपको तो वहाँ पर जॉब मिल जाएगा, तो मैं यहाँ क्यों जॉब दूँ आपको मैं, तो मेरे को वहाँ पर रिजेक्ट कर दिया उन्होंने। तो वो सर्टिफिकेट का कुछ वैल्यू नहीं रहा बाहर।
तो मतलब उनको मतलब जो अप्रेंटिस किया है वह नौकरी रेलवे में ही कर सकते हैं आप लोग, बाकी बाहर कूड़ा है।
हाँ नहीं, हाँ वही है।
सर।
दिया कि भाई आप विकलांग से दिव्यांग हो गए हैं, लेकिन दिव्यांग के तरह हम लोगों को देखा नहीं गया है।
सर 200 से अधिक लड़के हमारे सुसाइड कर चुके हैं, सबसे बड़ी बात है सर। ऑल ओवर इंडिया में हमारे पास डाटा है सर, एक्चुअल डाटा है। अगर आप बोलते तो हम डाटा ही प्रोवाइड करते। दो सौ से अधिक दो सौ से अधिक लड़के सर हमारे सुसाइड कर चुके हैं रेलवे के अप्रेंटिसशिप करने के कारण।
ये ये सर देखिए, ये अभी 2019 वाली वैकेंसी में इन्होंने क्वालिफाई कर गया है। ये भी डिसेबल पर्सन है और इनको भी इस वैकेंसी के अंदर नहीं लिया गया, जबकि 20 प्रतिशत का रिजर्वेशन कोटा दिया गया था। इन्होंने इन ये ऐसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, टू परसेंट का रिलैक्सेशन आता है, तीस प्रतिशत का कटअप गया था, इन्होंने अट्ठाईस दशमलव तीन तीन प्रतिशत मार्क्स प्राप्त किया हुआ है और फिर भी इनको नहीं लिया गया, चयनित नहीं किया गया। आप बताइए, इनकी आयु देखिए, इनकी स्थिति देखिए, ये क्या कर सकते हैं? अगर इनको इन जैसे लोगों के लिए नहीं सोचा जाएगा तो फिर सरकार क्या कर रही है?
ठीक है,
क्यों ऐसी पॉलिसी क्यों बनाई जाती है?
तो फिर मैं चुप्पी के साथ छोड़ देता हूँ। सुन लीजिए, जब आप घर पे बैठे जब सुन रहे हो इन लोगों का दुख, ये आंसू देख रहे हो, ये लाचारी देख रहे हो और ये बेबसी देख रहे हो और ये तकलीफ दे रहे हो, देख देख रहे हो कि मैं अपने बच्चों को की फीस नहीं दे पा रहा हूँ, उनको अच्छा खाने के लिए नहीं दे पा रहा हूँ। सोचिए, अगर आप एक पिता हैं तो सोचिए, आप एक माँ हैं तो सोचिए, और आप अगर एक दिव्यांग हैं तो सोचिए कि नाम बदल देने से, शहर का नाम बदल देने से, योजना का नाम बदल देने से हालात नहीं बदलते हैं। ये हालात हैं जो यहाँ पर इनको लेकर के आए हैं और ये वो लोग हैं जिनका कुछ लेना देना नहीं है, ये वोट भी दे देंगे, इनको नौकरी दे दीजिए और ये जय जयकार करके मोदी जी की वोट दे देंगे, पर उनको नौकरी दे दीजिए। यही निवेदन हमारा है और इन लोगों का भी सबसे।
हमें सरकार से कहीं कोई ये नहीं है कि सरकार जो हाँ जो भी है सही है, बट हम रोज़गार के ऊपर उनका ध्यान ज़रूर।
समझ गया मैं समझ गया आपके बात, समझ गया मैं आपको, समझ गया, समझ गया। बहुत बहुत धन्यवाद।